Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, एमसीसी के mop up राउंड आज यानी टेंथ मार्च 22 से स्टार्ट होने जा रहा है। इसमें मैं आपको mop up और stray vacancy round की Conditions और शेड्यूल बताऊंगा। इसके साथ साथ हम ये भी चर्चा करेंगे कि किसी कैंडिडेट ने स्टेट में seat ज्वाइन कर रखा है, क्या वो mop up राउंड में भी पार्टिसिपेट कर सकता है, क्योंकि ये काफी सारे स्टूडेंट का बहुत बड़ा सवाल है। तो ये बेहद आपके लिए जानना जरूरी है, क्योंकि इस बार पहली बार all india quota के लिए एमसीसी द्वारा mop up राउंड कंडक्ट हो रहा है। इससे पहले ऑल इंडिया की second राउंड के बाद ये सीटें स्टेट को कन्वर्ट हो जाती थी, लेकिन इस बार नहीं हो रही हैं। तो आइए सबसे पहले हम इनका शेड्यूल देख लेते हैं mop up राउंड का। तो mop up राउंड के registration टेंथ मार्च 22 से स्टार्ट होने जा रहे हैं। इसकी लास्ट डेट फोर्टीन्थ मार्च 22 है। इसमें फ्रेश registration कर सकते हैं। सभी कैंडिडेट को इसमें फ्रेश चॉइस फिल करनी है जो कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट करना चाहता है। अब इसमें जो चॉइस फिलिंग की डेट है वो 11 से लेके 14 मार्च 22 तक रखी गई है और इसमें रिजल्ट 19 मार्च 22 को आ जाएगा। रिपोर्टिंग इसमें 20 मार्च से लेके 27 मार्च 22 तक रहेगी। तो ये कंप्लीट शेड्यूल है mop up राउंड का। इसके बाद में stray vacancy round कंडक्ट करवाया जाएगा, उसमें कोई चॉइस फिल वगैरह कुछ भी नहीं होगा। ये जो mop up राउंड होगा ये all India central university, BHU इनके लिए होगा, government के लिए होगा। और डीम्ड के लिए डीम्ड खुद अपना stray vacancy round कंडक्ट करवाएंगी, यानी कि डीम्ड यूनिवर्सिटी में mop up राउंड के बाद वैकेंट सीटें हैं वो कंसर्न्ड डीम्ड यूनिवर्सिटी को ट्रांसफर कर दी जाएंगी और उसमें कंसर्न्ड डीम्ड यूनिवर्सिटी ही mop up राउंड कंडक्ट करवाएगी। अब इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि mop up राउंड में जो चॉइसें फिल की जाएंगी उन पर ही stray vacancy round कंडक्ट होगा government की कंडीशन में। यानी mop up राउंड के बाद वैकेंट seat पर जो mop up राउंड का अलॉटमेंट हुआ था उसकी जो कट ऑफ रही थी उसी मेरिट के नीचे, उसी कट ऑफ के नीचे के स्टूडेंट को stray vacancy round में seat मिलेगी। कहने का मतलब यह है कि stray vacancy round में कट ऑफ डाउन जाएगी। आप जब mop up राउंड में चॉइस फिल करें तो मैक्सिमम चॉइस फिल करें, क्योंकि mop up में seat नहीं मिलने पर उसी चॉइसेस पर stray vacancy round कंडक्ट होगा और mop up राउंड की कट ऑफ के बाद में जो नीचे के स्टूडेंट हैं उनको ये seat अलॉट होगी। अगर स्ट्रे के लिए आपकी लिमिटेड चॉइस रहेंगी तो नुकसान हो सकता है, यानी कि mop up राउंड की चॉइसें आपको बड़े ही ध्यान से फिल करना है। एक और इंपॉर्टेंट बात है, अगर आपको mop up राउंड में seat मिल गई और उस पर आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप stray vacancy round के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, इसलिए आपको mop up की चॉइसें बड़े ही ध्यानपूर्वक फिल करनी है।
अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर किसी कैंडिडेट ने स्टेट में ज्वाइन कर रखा है, second राउंड तक, स्टेट के second राउंड तक किसी कैंडिडेट ने ज्वाइन कर रखा है, तो क्या वो एमसीसी के mop up राउंड में पार्टिसिपेट कर सकता है? ये सबसे बड़ा सवाल है। तो इसका जवाब ये है कि ये डिपेंड करता है आपके स्टेट के ऊपर। अगर आपका स्टेट आपको ज्वाइन करने के बाद पेनल्टी लेके अलाउ करता है तो आप एमसीसी के mop up राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। एमसीसी की तरफ से ऐसी कोई गाइडलाइन नहीं जारी की गई है कि अगर आप स्टेट में ज्वाइन कर लेते हैं तो एमसीसी के mop up में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, ऐसा एमसीसी द्वारा किसी भी गाइडलाइन में ऐसा कुछ भी जारी नहीं किया गया है। अगर आपका स्टेट अलाउ करता है तो आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जैसे कुछ स्टेट महाराष्ट्र, यूपी, कर्नाटका अलाउ करते हैं कि उनके स्टेट के mop up से पहले seat रिजाइन कर सकते हैं, मगर राजस्थान जैसे स्टेट में आप second राउंड में seat ज्वाइन करने के बाद उस पर रिजाइन नहीं कर सकते, ये क्लियर रूल है। तो आप एक बार अपने स्टेट की कंडीशन चेक कर लें, क्या आप अपने स्टेट में mop up से पहले seat रिजाइन कर सकते हैं। अगर आप का स्टेट आपको अलाउ करता है mop up से पहले seat रिजाइन को, तो आप एमसीसी के mop up राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। एमसीसी ने ऑल इंडिया के second राउंड के लिए तो ये बिल्कुल क्लियर कर रखा है कि जिन कैंडिडेट ने ऑल इंडिया के second राउंड में पार्टिसिपेट seat ज्वाइन कर रखी है वो फर्दर counseling में किसी भी counseling में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, और उनकी जो रिपोर्टेड कैंडिडेट की लिस्ट है वो भी एमसीसी की वेबसाइट पर जारी कर दी गई है, तो वो कैंडिडेट इसमें mop up में भी पार्टिसिपेट नहीं कर सकते और वो स्टेट में भी किसी भी counseling में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। तो जिन कैंडिडेट ने एमसीसी के second राउंड में ज्वाइन नहीं किया था और उनको seat अलॉट हो गई थी, तो वो कैंडिडेट फिर से registration करके सिक्योरिटी मनी फिल करके एमसीसी के mop up राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये कंडीशनें थी कुछ mop up राउंड के लिए एमसीसी के स्ट्रे वैकेंसी और mop up राउंड के लिए। बाकी जो भी अपडेट मिलेगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।